हाई गाईज नमस्ते के इमचे और वेलकम बैक टो माई चैनल आज के वीडियो में मैं आपके साथ एक अमेजिंग वाला हैर पैक और फेस पैक शेयर कने वाली हूँ तो इक ही पैक ऐसा है जिसे आप फेस पे भी अपलाई कर सकते हो और आपके बालों में भी अपलाई कर सकते हो आपकी scalp बहुत ज़दा oily है, आपको dandruff की problem है, hair fall की problem है तो ये सारी चीजों के लिए एक pack रामबान इलाज है तो ये वीडियो आप पूरा देखना क्योंकि वीडियो में सारी चीजे आप से शेयर करूँगी तो चलिए वीडियो स्टार्ट करता है तो वो amazing pack का नाम है kaolin clay या फिर इसे kaolin clay भी कहां जाता है ये मैंने online खरीदा है अगर आपको भी खरीदना है तो link में description में mention कर लूँगी ज़रूद चेक कर लेना ये 100% natural होता है तो उससे कोई भी problem नहीं होती है ये all skin type के लिए और hair type के लिए perfect रहता है तो आपको tension लेने की कोई भी ज़रूरत नहीं है तो यहाँ पर मैं 100 gram जितना ले रही हूँ क्योंकि इसे बालो में भी apply करना है और face पे भी apply करना है और इसमें हमें liquid warm water याने की गुन गुना पानी आड़ करना है आपको गुन गुना पानी ही add करना है ठंडा पानी बिल्कुत भी add मत कीजिए नहीं तो यह अच्छी तरह से mix नहीं होगा तो गुन गुना पानी ही लीजिए और इसकी ठीकनेस आप वीडियो में देख सकते हैं उतनी ही रखनी हैं अगर आप इतनी नहीं रखोगे तो अच्छी तरह से यह skin पे और बालों में अपलाई नहीं हो पाएगा तो यह बात का ध्यान रखे तो अब हम इसे अपलाई करेंगे तो आप पुरानी वाली टी-शिट पहन लीजे क्योंकि खराब हो सकती है इसलिए और मैंने एक टॉविल को इस तरह से wrap कर दिया है हैर में अपलाई करने से पहले पहले तो tangles को remove करें उसके बाद बालों को आप वैट कर लीजे नॉर्मल वाटर की help से यह rose water की bottle की अंदर मैंने पानी भरा हुआ है तो आप इस तरह से इसे वैट कर लीजे पूरे बालों को उसके बाद ही आप इसे apply करें क्योंकि वैट बालों में यह अच्छी तरह से apply हो पाएगा और इसके benefits भी अच्छे खासे दिखाए देंगे तो बालों को वैट करना बिलकुल भी मत बूलना तो सबसे पहले मैं इसे face पे apply करोंगी तो guys इसके benefits बहुत बहुत ही amazing है यह skin से dirt को remove करता है skin को healthy बनाने में help करता है excess oil को remove करता है skin को bright बनाता है चेहरे का रूखापन और दाग दब्बे को दूर करता है pimple को दूर करता है pimple से होने वाले दाग दब्बे को हटाने में मदद करता है यह natural detox करके skin को exfoliate भी करता है skin पे itching की problem को solve करता है अगर आप इसे regular use करोगे ना तो आपके skin पहले से ज्यादा lighten होगी यानि कि आपके skin पहले से ज्यादा आपको bright दिखाई देगी तो इसे आपको week में 2-3 बार use करना ह और अगर आप teenager हो तो भी आप यूज कर सकते है sensitive skin वाले भी यूज कर सकते है all skin type के लिए यह perfect है मुझे तो यह पहली बार जब मैंने यूज किया था ना बहुत ज्यादा पसंद आया था इसका result बहुत ज़्यादा amazing है तो आप इसे जरूर ट्राइग करें अब मैं इसे बा और हाँ guys एक बात ज़रूर याद रखे कि जब हमारी scalp oily होती है ना वहां से हमारे बालों में सारी problem start होती है जैसे कि hair fall होना, dandruff होना, बाल freezy हो जाना, damage हो जाना तो यह oily scalp को control करता है, repair करने में help करता है, dandruff की problem को भी दूर करता है और आपके बालों को smooth shiny तो बनाता ही है, साथ में hair growth भी बढ़ाता है और बालों को जल्दी से लंबा करने में भी help करता है, तो आप इसे scalp में अच्छे से apply करे, पूरे बालों में apply करे, hair length में apply करे, 15 साल से लेके सारी age वाले इसी use कर सकते हैं, और यह आपके बालों के लिए एक रामबान हिलाज है, बहुत ही अच् 20 मीट तक रखना है और 20 मीट के बाद हम shampoo और conditioner की help से wash कर लेंगे बालों को और ठंडे पानी की help से face को wash कर लेंगे तो guys आप देख सकते हैं मेरे जो बाल है वो पहले से ज्यादा शाइनी लग रहे है, बहुत ही lightweight लग रहे है और बालों का volume भी काफी ज्यादा अच्छा लग रहा है और मेरी skin भी पहले से ज्यादा bright लग रही है और बहुत ही smooth लग रही है तो मुझे तो ये mask बहुत ज़्यादा पसंद है आप भी try करना और मेरे साथ comment section में आपके experience ज़रूर share करना अब मैं आपके साथ कुछ tips भी शेयर करना चाहती हूँ जो skin के लिए और बालों के लिए तो skin के लिए टीप no.1 है कि दोस्तों जब याप face को wash करते हो और wash करने के बाद आप इसे dry करते हो तो dry करने के लिए आप एक napkin यूज करते हो तो napkin आपका अलग ही रखे किसी के आपको भी हो सकती है इसलिए ध्यान रखे कि आपका जो napkin है या फिर towel है वो अलग ही रखे तो दोस्तों अगर आपको pimple की problem है और pimple आपको बहुत ज़दा परेशन कर रहा है तो हमें आदत होती है कि हम इस तरह से ऐसे उसे फोर देते तो ऐसा बिल्कुल भी मत करें क्या ह होता है कि pimple का जो infection होता है ना वो दूसरी जगह पर लग जाता है और उसके कारण दूसरे pimple होते है पिंपल तो चला जाता है लेकिन उसके जो दाग होते है ना वो रह जाते है तो ऐसा विल्कुल भी नहीं करना चाहिए अगर उसका solution चाहिए तो यह वारा face pack आप ट्राइ की help से तब आप नेपकिन से face को dry करते हो तो आपको इस तरह से रब नहीं करना है आपको इस तरह से रब करना है अगर आप इस तरह से रब करोगे ना तो pimple के जो infection होगा ना पिंपल का जो infection वो भी दूसरी जगह पर लग सकता है और आपकी skin भी खराब हो सकती है अगर sensitive skin है उसके बाद शाम को आप यूज कर सकते है और रात को सोने के time तो आपको face को wash करना ही चाहिए और उसके बाद skincare routine भी follow करना ही चाहिए तो guys skincare routine का अगर वीडियो देखना चाहते हो तो monsoon skincare routine का वीडियो भी मैंने आपके साथ शेर किया है तो यह आप eye button पे click कर सकते हो या फिर description मैं link mention कर दूंगी जरूर चेक कर लेना तो आप बालों के लिए में टिप्स देना चाहूंगी तो मेरी tip number one है कि जब भी आप बालों को wash करते हो तो wash करने से पहले बालों से सारे टैंगल को रिमू करो उसके बाद ही बालों को wash करो अगर आप बालों को वाश करने के बाद ट करना चाहिए क्योंकि मुझे परसनल एक्सपरियंस है कि जब मैं मसाच करती थी ना पहले तो मतलब इतना जोर जोर से मसाच करती थी कि पूरे बाल बूज जैसे इस तरह से आ जाते थे तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए उससे क्या होगा कि आपको हैर फॉल की प्र बहुत लोग करते हैं कि जब बालों में लगाते हैं तो उसे तीन चाथ दिन तक रहने देते तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए ऐसा करने से आपकी जो स्केल्प होती है ना उसके जो पोर्ज होते हैं वो मिनिमाइज हो जाते और दूल मिटी सारी चीज अंदर चली बहुत लोग यह भी गलती करते हैं कि शेंपू तो अपलाई करते हैं उसके बाद कंडिशनर अपलाई करना जरूरी नहीं सामचते हैं बहुत लोगों को तो कंडिशनर किस तरह से यूज किया जाता है वो भी नहीं पता है तो गाइस उसका वीडियो में मैंने अपके साथ कि बालों को किस तरह से वाश किया जाता है तो अगर आपको वीडियो देखना है तो उसकी लिंक में डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दूँ कि जरू चेक कर लेना तो शेंपू के बाद जरू कंडिशनर यूज करें कंडिशनर यूज करने से आपको टैंगल से छुटकारा मिलेगा आपके बाल सिल्की स्मूध भी होंगे और साथ में हैर फॉल की प्रॉब्लम भी कम हो जाएगी तो यह बात भी जरू ध्यान रखे तो यह था मेरा आज का वीडियो आई होप आपको पसंद आया हो तो गाइस बहुत जबता तैड यह पर दख्यापर आप और करना सिया और मेरे साथ आपकी जो बीदिशनर दुने आई हो जरू शेयर करना और हाँ इस्ताग्राम पर आपकी रिजल्ट शेयर करना और मुझे टैग करना विल्कुल भी मत बूलना इस्ता स्टोरी में मैं भी आपकी जी स कर दो दो दो